एलो फ्रेंड्स वेलकम टू अरोडाश्की यूट्यूब चैनल अरोडाश्की यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है आज हम ट्विस्टर 2 प्रो जो न्यू लॉँच हुई है ट्विस्टर 2 प्रो उसकी अन्बॉक्सिंग करेंगे और उसके कुछ फीचर्स के बारे में जानेंगे डेखते हैं कि उसके साथ क्या-kya एकसव्य है और मसीन कैसी दिखती है लाइव में वह देखते हैं आये ऊब अपन इस Blach को खोलते हैं औरदेखते हैं क्या-kya पैना से मिलना इस समय बढही भासयक्त है कि वो टैकिंग बहुत अच्छी करती है ताकि ट्रांस्पोर्टेशन में कोई भी नुक्सान ना हो नीचे जैसे पाटिया लगाना साइड में से अच्छा टैक करना पूरी तरह से शेप्टी का पूरा ज्यान रखती है कंपनी कोई भी मसीन हो कि में अॉक्पाेशन न, बजाएदन में होगा। कि एान चुक्या फंगें ट्रांस्पोर्टेशन से खमाना से यल झाल होताएँ । कि अछ्वेशन से घच्जा से अगणै अग्त। याँ सिंडर एक पर प्रिग कम खरक अवा, छरके थैंट सब्ड़़्िः एंग करके हैं क्रेख्प एक मैं वोगम यह अपनी पुस्टर प्रो पाइब को पूल चुका है आप जैसा कि आप देख सकते हैं यह फर्मा कॉल की स्वीट्स लगी वीडेंगे और यह अपने पुस्टर प्रो की बुकलेड़ देखने को मिली अपने को सबसे पहले और इसके साथ कुछ एसेश्रीज में क्या आता है वह देखते हैं तो बुखलेट हो गई पूरी पुखलेट एसेश्रीज में फ्यूज वगेरा वही सारी क्लिप्स वगेरा आती है कुछ कटर्स देखने को मिल रहे हैं अब यह करके सारा आइटम दिखांगा पहले अंदर और देख लेते और क्या अच्छे से एक दम अच्छे सकता की भी होती है मसीन हिल भी नहीं सकते मदल इतने अच्छी पैकिंग होती है ताकि ट्रांस्पोर्टेशन में कभी भी कोई भी तला का नुक्सान ना हो यह अपने पावर केबल हो गई हैंडल हो गया आप डाउन करने के लिए सारे आइटम्स बहर आ चुके हैं अब अपन इसको देखते हैं कि हट गया है कि दिखने में ट्विश्टर तू जैसी एक पुरानी वाली की तरह ही बट फीचर्स थोड़े से अलग है इसके से अलग है इसके ना अब आ इसके जाए कि निकल गया है अब यह यह नियू पाया है जो की अब इसका ऊपर यह पूरे डिटेल दी भी है कि इसको आप कैसे लोटेट कर सकते हो यह क्लैम तो उसके लिए यह फीचर्स दिये गए तो अभी तक तो मैंने भी इसको यूज नहीं की है जब भी मैं कोई चाबी कटूंगा तो वो वीडियो जरूर बनाऊंगा यूज करूंगा जब मेरे को पता चलेंगे इसके फीचर्स होगेरा कि कैसे यह यूज होती है इसके अंदर क्या-क्या फीच से होंगे फिर भी ट्राय करने के कोशिश करते हैं कि यह तो अभी तो फिलाल तो नॉर्मल में पोजिशन में है यह देखिए आप रोटेट होना चालू हो गए जैसे आप लूज करेंगे इसको पीछे से पीछे यह मूह दिये गए हैं तो वह रोटेट हो जाएंगे मलब ज करने का देखिए कौन से डिगरी में आपको रोटेट करना है रोटेट करके आप पीछे से वापस दोनों तरफ से टाइट कर दीजिए और यह तो वह होई गया यह अपना एक है यहां का एंडल हो गया जो कटर नीचे अब डाउन करने के लिए काम आता है मसीन को नीचे करन यह उस एंडल को टाइट करने के लिए नीचे करके यह क्लैम खोलने के लिए और यह इस रोटेशन को बंद करने के लिए और यह उस रोटेशन को बंद करने के लिए के रोटेट ना हो टाइट कर देते तो और यह क्लैम सीधा सीधा रहे लेफ्ट राइट ना जाए उसको के लिए सारे फीचर्स यह हो गए 90 डिग्री 80 डिग्री का ऐसे गुमती है यह भी मैं आपको बता दिया दोनों तरफ से लूज करने के बाद जब तक आप यहां से लूज नहीं करेंगे तब तक यह राउंड नहीं होगा यह लूज करने के बाद ही राउंड होगा और अब साथ में क्या-क्या आता है वो देखते हैं अपन यह बुकलेट हो गई तो इसके पूरी केटलोग के इसके अंदर क्या-क्या काम होता है क्या नहीं होता है वो सारा इसके अंदर दिया वा यह कैबल हो गई और सप्लाई की कैबल और यह सब ऐसे सरी जैसे कि आप देख सकते हैं यह कैलिब्रेशन के लिए चाबी मतलब 1,2 ठाउब पे लगाने के लिए क्या आप बराबर चाबी लगा दो उसके अकॉर्डी यह मतलब यह कलिफ दी भी है दो की यह अल्ट्र हो गय mês तू दो कलिफ यह होगई दो और फ्यूज हो गये यह के लोगई सप्लाई की 2 यह कटर है डॉट वाली चाबी के एक अल्ट्रा कटिंग वाला कटर हो गया और ट्रेसर हो गया आप देख सकते हैं एक एलंग की परस यह सारे आइटम इसके साथ आते हैं यह टुश्टर प्रो अपनी आप देख सकते हैं अब इस तो प्रो में निव फीचर्स बहुत अच्छे हैं जो आजकल मार्केट में चाबया चल रही है वो दूसरी मशीन में करती नहीं है वह सिर्फ टुश्टर प्रो में ही कटेगी उसके अकौरडिंग बहुत अच्छी मशीन है और दिखने में भी आपको पता यह मिंड़ सिल्गा की मशीन दिखने में सुंदर होती है कहने की जोड़ूती नहीं है जिस किसी भी बाइकोट उस्टा टू प्रो या कोई भी एक्स वाई-जैड मिंडा सिल्गा की मशीन चाहिए वो सभी रेडी स्टॉक एवेलेबल है आप हमसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं अरोडा की जोत